हेलो दोस्तों, आपका Best Code Creator में स्वागत है। इस वीडियो में देखेंगे यदि आपका माउस cursor डिसअपियर हो चुका है तो उसको वापस कैसे लाया जाए, मीन्स ठीक कैसे किया जाए। ये विंडोज़ में अक्सर प्रॉब्लम आती है कि माउस जो cursor होता है वो डिसअपियर हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। हाँ, यहाँ पे मैं आप लोगों को 3 वेज बताऊंगा, 3 तरीके बताऊंगा जिसके ज़रिए आप अपने cursor को वापस ला सकते हैं। जो पहला तरीका है दोस्तों वो ये है कि अपने सिस्टम को आपको रीस्टार्ट करना होगा। मीन्स रीस्टार्ट कैसे करना है दोस्तों, सबसे पहले तो आप लोगों को प्रेस करना है Alt F4। Alt F4 press करते ही यहाँ पे मैं आप लोगों को करके भी दिखलाऊंगा। अपने डेस्कटॉप पे आ जाइए और यहाँ पे मैं माउस यूज नहीं करूँगा, मैं कीबोर्ड यूज करूँगा। तो कीबोर्ड यूज करने के लिए आपको प्रेस करना है Alt F4। मैंने यहाँ पे Alt F4 press किया। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि विंडोज़ 10 और what do you want to means computer to do shut down का ऑप्शन आ रहा है। इसको रीस्टार्ट पे कैसे लाना है, जो 4 एरो की होती है उसके अंदर जो आप लोगों के पास जो डाउन एरो की होती है उसको प्रेस करना है। मीन्स डाउन एरो का हमने प्रेस किया तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि रीस्टार्ट का ऑप्शन आ गया। उसके बाद आपको टैब पर क्लिक करना है। टैब जो बटन होता है जो कीबोर्ड पे उस पर क्लिक करना है। तो टैब पर क्लिक करते ही ओके पे आ गया है। अब आप लोग एंटर करके इसको रीस्टार्ट कर सकते हैं। और अब मुझे ऐसे रीस्टार्ट नहीं करना है और इससे आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो 100% सॉल्व हो जाएगी। यदि इससे भी नहीं होती है दोस्तों तो दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका ये है दोस्तों कि आप लोगों को प्रेस करना है Windows plus S key and search device manager. तो इसे देख लेते हैं ये कैसे करना है। तो आप लोगों को क्या प्रेस करना है, पहले विंडोज S को प्रेस करना है। आप लोगों के पास कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा और यहाँ पे आप लोगों को सर्च करना होगा डिवाइस मैनेजर। जैसे आप लोग वहाँ पे ऊपर देख सकते हैं कि हमारा डिवाइस मैनेजर आ गया है। मैं माउस यूज नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल कीबोर्ड यूज कर रहा हूँ दोस्तों। इस पर एंटर कर लीजिए। उसके बाद आप लोगों को टैब प्रेस करना है सो that कि आप ऑप्शन मेनू पे आ जाएं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम यहाँ पे आ चुके हैं। यहाँ पे ऑडियो इनपुट्स एंड आउटपुट्स पे हम बैटरी, ब्लूटूथ, कैमरा, इसके बाद नीचे आ जाइए। यहाँ पे आए mice and other pointing devices. इसको आप लोग क्या करना है, जो लेफ्ट एरो की होती है, मीन्स जो लेफ्ट और राइट एरो की होती है उसके अंदर से आप लोगों को जो राइट एरो की को प्रेस करना है। यहाँ पे मैंने राइट एरो की पर प्रेस किया तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एक्सपेंड हो गया। अब वहाँ पर नीचे आ जाइए, जो यहाँ पे HID complaint mouse दे रखा है, इसको मीन्स इसको क्या करना है आप लोगों को, इस पर एंटर कर दीजिए। सिंपल एंटर करते ही आप लोगों को यहाँ पे जनरल, ड्राइवर डिटेल्स और इवेंट्स दे रखा है। तो आप लोगों को किस पे जाना है, ड्राइवर पे जाना है। ड्राइवर पे जाने के लिए आप लोगों को टैब प्रेस करना पड़ेगा दोस्तों। जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हम जनरल पे हैं। उसके बाद राइट एरो की को प्रेस करना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हम किस पे आ गए, ड्राइवर पे आ चुके हैं। अब ड्राइवर के नीचे आप लोग यहाँ पे डिसेबल डिवाइसेस है, मीन्स ड्राइवर डिटेल्स है, फिर अपडेट ड्राइवर, फिर डिसेबल डिवाइसेस है। तो डिसेबल डिवाइसेस पे आ जाइए। इस पर आप लोगों को एंटर करना है।
यहाँ पे डिसेबल करना पहले तो, मीन्स जैसे हमने यहाँ पे क्या किया, इसको डिसेबल कर दिया। उसके बाद दोबारा इसको क्या करना है, इनेबल करना है। जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया, इसको इनेबल कर दिया दोबारा। यदि इससे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है दोस्तों, तो सिंपल आप लोगों को यहाँ पे अनइंस्टॉल डिवाइसेस आ रहा है, मीन्स इस पर क्लिक करना है और अपने डिवाइस को अनइंस्टॉल करना है। उसके बाद इसको इंस्टॉल कैसे करना है वो देख लेते हैं दोस्तों। ऊपर जाना पड़ेगा आप लोगों को। ऊपर सिंपल ऊपर जाने के लिए आपको ऑल्ट प्रेस करना होगा। ऑल्ट, जैसे आप फाइल पे आ चुके हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम फाइल पे हैं। उसके बाद आप लोगों को इसमें एक्शन पे जाना है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे एक्शन पे हम राइट एरो की को प्रेस करके एक्शन पे आ गए हैं। अब एक्शन पे आने के बाद आप लोगों को एंटर क्लिक करना है। एंटर हमने जो क्लिक किया तो यहाँ पे दिया है कि स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस, जो भी हार्डवेयर चेंजेस हुए हैं उसको स्कैन करना है। तो यहाँ पे नीचे जो डाउन एरो की होती है उसको प्रेस करना है। मीन्स हम यहाँ पे आ गए स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, एंटर कर देना सिंपल। उसके बाद ये क्या कर रहा है, स्कैनिंग कर रहा है, प्लग एंड प्ले। जो भी आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमने अनइंस्टॉल किया था जो डिवाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो हमने डिवाइस अनइंस्टॉल किया था वो दोबारा आ गया। तो इससे आपकी जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो 100% सॉल्व हो सकती है। और जो थर्ड तरीका क्या है दोस्तों, कि यदि आपका ना तो कीबोर्ड चालू हो रहा है ना ही कुछ भी चालू नहीं हो रहा है, तो आप लोगों को क्या करना है कि अपने पावर बटन को मीन्स प्रेस कर देना है। मीन्स जो आपके laptop में जो पावर बटन दी होती है दोस्तों, जहाँ से आप स्टार्ट करते हो अपने laptop को, उसे प्रेस कर देना है सो that ये क्लोज हो जाएगा। उसके बाद दोबारा इसको स्टार्ट कर लेना। या फिर जो मीन्स जो कंप्यूटर में जो सिस्टम में पावर बटन होती है जिससे CPU start होता है, उसे प्रेस करना है। आज के लिए इतना ही दोस्तों। Thank you for watching.